इस तरह क्रॉस में हमको वायर रख लेना है। ये वाला हिस्सा आगे की ओर दबा देना है, ये वाला हिस्सा हमको इस साइड के आगे की ओर दबा देना है। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? आशा है कि बहुत बढ़िया होंगे और स्वस्थ होंगे। आज हम इस video में आपको केबल के जॉइंट करके दिखाएंगे, वो भी वाटरप्रूफ और बहुत बढ़िया तरीके से, जो कि आपको कभी भी एक बार जॉइंट करने के बाद में जॉइंट में से दिक्कत नहीं आएगी। बहुत बढ़िया तरीके से करके दिखाएंगे हम आपको इस video में। तो video पे बने रहे और हमारा video पसंद आए तो लाइक कीजिए और हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले तो दोस्तों हमको इस प्रकार से दोनों सिरों को छील लेना है, करीब छः इंच के समथिंग। तो इस प्रकार से हम छील लेंगे दोस्तों। इस प्रकार से छील लेना है हमको अच्छी तरीके से केबल को, और वायर हमारे तीनों वायर निकाल लेना है दोस्तों इस प्रकार से। ये देखिए दोस्तों, इस प्रकार से निकाल लेना है हमको। इस प्रकार से हमको अलग अलग कर लेना। इसी प्रकार दूसरी केबल का सिरे को भी छील लेना हमको इतना ही। देखिए दोस्तों, हमने ये भी केबल छील ली है। अब देखिए दोस्तों, हमको सबसे पहले क्या करना होता है, हमको एक जैसे इनके सिरे को करना है। ये देखिए दोस्तों, दोनों केबल के हमको सिरे आपस में मिलाना है दोस्तों। इनको इस प्रकार से हमको रख लेना है, कलर बाय कलर, ब्लू से ब्लू के पास में ब्लू, येलो के पास में येलो और रेड के पास में रेड दोस्तों। इस प्रकार से हमको रख लेना है इसको और दोस्तों बराबर कर लेना है। अब हम इसकी कटिंग करना है हमको दोस्तों। तो देखिए हमको कटर की मदद से इसकी इस प्रकार से रख लेना है और कटिंग करना है। देखिए वो सिरे के पास से हमको एक हिस्सा हमारा काट देना है। ये देखिए दोस्तों, इस साइड के हमने केबल के साइड में ये सिरा काट लिया। अब इसी के रेड वाला हमारा इसके जस्ट सामने उस साइड से काटना है दोस्तों हमको, ये वाला सिरा। देखिए दोस्तों, ये काट लेना हमको। ये दोनों वायर कट गए हम। अब हमारा जो येलो वायर है, जो येलो वायर को हम दोस्तों बीच में से काटेंगे, दोनों वायर आधे थोड़े थोड़े कटेंगे हमारे। ये देखिए दोस्तों, इस प्रकार से काट लेना है। ये देखिए दोस्तों, इस प्रकार से हमारे छोटे बड़े छोटे मुंह कट जाएंगे हमारे, इससे निकलेंगे। अब देखिए दोस्तों, हम पहले एक वायर को छीलेंगे, करीब डेढ़ से दो इंच के समथिंग आप छील लीजिए वायर को, और अच्छे से इसका कार्बन साफ़ कर लेना है हमको, बहुत बढ़िया तरीके से कार्बन नहीं रहने देना दोस्तों जॉइंट में हमारे। इसी प्रकार हमारा दूसरा हिस्सा भी छील लिया।
इस प्रकार से छील लेना है दोस्तों। और देखिए दोस्तों, दोनों को हमको इस प्रकार क्रॉस में रखना है इनको, वायर को एक दूसरे में। और ये वाला हिस्सा हमको नीचे की साइड दबा देना है और ये वाला हिस्सा इस साइड में नीचे की साइड हमको दबा देना है। और देखिए दोस्तों, इसको ऐसे पकड़ के हमको आपस में मिला देना है दोस्तों। बहुत से क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ पे गठान लगा देते हैं। हमको गठान नहीं लगाना है, गठान में हमारी लूज रह जाती है, उस कारण हमारा यहाँ से जॉइंट फूट जाता है दोस्तों। तो हमको अच्छे से मिला के प्लार से मिला देना है जॉइंट को और अच्छे से दबा देना है इसमें दोस्तों इसको। ये देखिए दोस्तों, इस प्रकार से हमको दबा देना है। और अब हम इस पर पहले पेचरोल लपेटेंगे। ये देखिए, ये पेचरोल बोलते हैं इसको, बहुत से कच्ची टेप भी बोलते हैं इसको, रबर टेप भी बोलते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले हमको ये लपेटना होता है। बहुत से क्या करते हैं, पहले हमारी वो वाली टेप लपेटते हैं सादी, वो हमको नहीं लपेटना है। तो चलिए हम ये जल्दी से पहले ये लपेट देते हैं। आप चाहे तो तीनों तारों को साथ में जोड़ के भी ये टेप लपेट सकते हो, या एक एक पे भी लपेटोगे तो कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। एक एक पे लपेटोगे तो आपको टेप लपेटने में दिक्कत नहीं आएगी दोस्तों। तो इस प्रकार से हमको टेप लपेट देना। देखिए ये रबर टेप हमारी लपेट दी हमने, इतनी इतनी दूरी पे हमको लपेटना है दोस्तों। और अब हम ये वाली टेप जो हमारी, ये ब्लैक भी आती है, वाइट भी आती है दोस्तों, कोई सी भी टेप आप इस पर लपेट सकते हो, जो हमारी अच्छी कंपनी की हो वो वाली टेप आपको इसमें लपेट देना है। इसके ऊपर अच्छे से टाइट हाथ से लपेटना है दोस्तों, ताकि हमारे जॉइंट में गैप नहीं रहे। और ये वाली टेप हमको दो, दोस्तों डबल लपेटना है, दो बार हर जॉइंट पे हमको डबल लपेटना है दोस्तों ये वाली टेप, और अच्छी तरीके से लपेट देना। देखो देखिए दोस्तों, ये हमारा जॉइंट बहुत बढ़िया तरीके से हो गया। इसी प्रकार अब हम दोनों येलो वाले वायर लेंगे, इनको छीलेंगे, सेम इतना ही छीलेंगे जो हमने पहला वायर वायर छीला है। और कार्बन हमको दोस्तों अच्छे से साफ़ कर लेना होता है, जिससे हमारा जॉइंट में दिक्कत ना आए। तो हमको कार्बन अच्छे तरह से साफ़ कर लेना है और फिर जॉइंट करना होता है दोस्तों। देखिए दोस्तों, इस प्रकार से लेके इस वायर को भी इसी प्रकार से हमको जोड़ देना है। देखिए दोस्तों, ये वाला हिस्सा उस साइड दबाना है और ये वाला हिस्सा इस साइड दबाना है दोस्तों। इस पर, इस प्रकार दबा के हमको जॉइंट कर देना है दोस्तों। ये इससे हमने आगे पीछे काटने से दोस्तों ये होगा हमारा हमारा जॉइंट भी आगे पीछे आ जाएगा दोस्तों, सेम एक जगह पे जॉइंट नहीं आएगा हमारा। ये देखिए दोस्तों, एक आगे पीछे हमारा जॉइंट भी आ गया है। तो इसमें भी इसी प्रकार सेम प्रोसेस करेंगे हम, पहले रबर टेप लपेटेंगे। तो देखिए दोस्तों, इतनी दूरी पे से हमको पहले रबर टेप लपेट देना है अच्छे से। रबर टेप भी हमको अच्छे से खींच के लपेटना है दोस्तों।
और टेप लपेटने में हमारी गैप नहीं रहना चाहिए, तो हमारा इसमें पानी नहीं जाएगा दोस्तों। इसके बाद में हमको ये वाइट वाली टेप हमारी जो वाइट या ब्लैक, ग्रीन, रेड बहुत से कलर की आती है दोस्तों, ये आपको इस पर लपेटना होती है। तो ये लपेट देना है हमको फिर इस प्रकार से। इस पर भी हमको डबल ये वाली टेप लपेटना है। ये वाली टेप हमको दोस्तों सभी जॉइंट पे डबल लपेटना है और रबर टेप एक बार लपेटना है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, हमारे दोनों जॉइंट कितने बढ़िया तरीके से आ गए और दोनों दूर दूर आ गए दोस्तों। इसी प्रकार हमारा तीसरा वायर भी रेड वाला जो है, इसको भी हम इतना ही सेम छील लेंगे और अच्छे से कार्बन इसका भी साफ़ कर लेना है हमको। ये देखिए दोस्तों, और video दोस्तों पूरा लास्ट तक देखें तो आपको सही जानकारी मिलेगी। ये देखिए दोस्तों, इस प्रकार से इस हिस्से को भी हमको आगे की ओर दबाना और इसको इस साइड में दबा के हमको बढ़ देना दोस्तों। ये इस प्रकार से अगर आप जॉइंट करोगे दोस्तों, आप कितना भी खींचोगे इसको तो हमारा जॉइंट यहाँ से टूटेगा नहीं और एक बार जॉइंट करने के बाद में ये जॉइंट में से कभी भी दिक्कत नहीं आएगी दोस्तों। हमारी केबल दूसरी जगह से फूट जाएगी किसी कारणवश, पर यहाँ से नहीं फूटेगी ये जॉइंट में से दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, तीनों वायर हमारे बराबर तरीके से जॉइंट हुए। तो इस प्रकार से करोगे तो ठीक जॉइंट होगा दोस्तों। अब इस पर आपको टेप लपेट लेना है दोस्तों, रबर वापस से। इस प्रकार से आप जो हमने शुरू में जो तार रख के काटे हैं दोस्तों, उससे ये होता है कि हमारे जॉइंट तीनों पास पास नहीं आएंगे, दूर दूर आएंगे और हमारी केबल भी एक जैसी आएगी, बीच में हमारे वायर छोटा बड़ा नहीं रहेगा दोस्तों उससे। तो ये तरीका बहुत बढ़िया है। तो इस तरीके से आप जॉइंट करिए। ये देखिए, इसमें भी हम ये वाला टेप लपेट देना है हमको अच्छे से। ये देखिए दोस्तों, और ये हमारे अंगूठे की मदद से अच्छा टाइट खींच के लपेटना है दोस्तों। इसमें हमारे सल नहीं रहना चाहिए, गैप नहीं रहना चाहिए, तो हमारा पानी अंदर नहीं जाएगा। और अगर हमारा पानी अंदर नहीं गया तो हमारे जॉइंट में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी दोस्तों, ना कार्बन आएगा, कुछ भी नहीं आएगा दोस्तों। ये देखिए, इसमें भी हम डबल लपेट देंगे जल्दी से। तो चलिए हम जल्दी से लपेट देते हैं इसमें। देखिए दोस्तों, ये हमारे तीनों जॉइंट कंप्लीट हो गए हैं इस प्रकार से। ये देखिए, एक जॉइंट यहाँ आ गया है, ब्लू वाला जॉइंट यहाँ आ गया है, येलो वाला जॉइंट यहाँ पे आ गया है, दोनों में दूरी बन गई है, और रेड वाला यहाँ पे आ गया, मतलब तीनों जॉइंटों में हमारी दूरी बन गई है। एक साइड इकट्ठे भी कर देंगे हम तो इसमें अब हमारे जॉइंट पास पास नहीं आएंगे, कोई फॉल्ट होने की दिक्कत नहीं रहेगी दोस्तों। अब इनमें हमको क्या करना है, एक बार पूरे पे आप टेप लपेट देना है दोस्तों। इसमें आप इकट्ठा कर देना, आप चाहे तो दोनों सिरे सिरे पे भी टेप लपेट सकते हो दोस्तों, ज़रूरी नहीं कि आपको पूरे पे लपेटना है, आप चाहे तो सिरे पे भी केवल टेप लपेट सकते हो दोस्तों, और पूरे पे लपेट दोगे तो और बढ़िया है, बेहतर रहेगा दोस्तों।
तो चलिए हम पूरे पे लपेटते हैं दोस्तों। तो पूरे पे लपेट देते हैं टेप। इस प्रकार से टेप कर देना है हमको दोस्तों बढ़िया तरीके से। तो देखिए दोस्तों इस प्रकार से ये हमारा जॉइंट कंप्लीट हो गया है। इस प्रकार से हमको जॉइंट करना होता है दोस्तों। ये देखिए बहुत बढ़िया तरीके से हमारा जॉइंट कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए तो दोस्तों आज के video में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you for watching my video.